वैसे तो किसी खान पान इतिहास या किसी विशेष कला के लिए शहरों की प्रसिद्धि होती है, लेकिन छतरपुर ज़िले का एक ऐसा नगर जिसकी पहचान उसके चौराहों से है। इस नगर में 135 से अधिक चौराहे हैं जो इस नगर की पहचान चौराहों के नगर के तौर पर करते हैं। छतरपुर ज़िले के नौगांव नगर जो बहुत ही पुराना नगर है, अंग्रेज़ों के समय इसे नगर को पहचान उस वक्त मिली जब अंग्रेज़ों ने इसे अपनी छावनी बना लिया। तात्कालिक अंग्रेज़ शासन ने इसे अपने तरीके से बसाया और इस नगर को इस तरह से बसाया गया कि इस नगर में 80 से अधिक चौराहे बनाए गए ताकि उस समय के अंग्रेज़ विरोधी राजाओं को युद्ध में भ्रमित किया जा सके। चूँकि छावनी के तौर पर इस शहर को विकसित किया गया था। अंग्रेज़ों के समय बसाए गए इस नगर को उस वक्त पहचान मिली अंग्रेज़ छावनी के तौर पर। इसके बाद इस नगर में 80 से अधिक चौराहे होने के कारण इस नगर को चौराहों के नगर के तौर पर भी जाना जाने लगा। छतरपुर का दूसरा सबसे बड़ा नगर नौगांव इसमें अपनी विरासत को लेकर पहचान रखता है। वहीं उत्तर प्रदेश से निकट होने के कारण यहाँ पर शिक्षा का भी हब बनता जा रहा है। इस कारण इस नगर को लोग अब देखना पसंद करते हैं और अंग्रेज़ शासन की इमारतें और कई ऐसे चर्च जो अंग्रेज़ शासन की हुकूमत की साफ गवाही देती हैं। इस नगर को भूल भुलैया की तरह बसाया गया ताकि अंग्रेज़ विरोधियों को भ्रमित किया जा सके और वह किसी प्रकार से इस नगर पर अतिक्रमण, आक्रमण या किसी प्रकार से युद्ध ना कर पाएँ।
नौगांव नगर चौराहों के नगर के रूप में जाना जाता है, आप क्या बताना चाहेंगे इस बारे में?
ये नौगांव नगर अंग्रेज़ों के समय पे चौराहों के नाम पे फेमस है। करीब लगभग 135 या 132 करीब चौराहे हैं, जो अभी नए भी कुछ चौराहे अभी जनगणना में गिनती में नहीं हुए हैं। और ये फेमस अंग्रेज़ों के ज़माने से ये नौगांव चौराहों के नाम से जाना जाता है।
चौराहों के लिए जाना जाता है।
जी बिल्कुल।